नमस्कार दोस्तों मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग सेफ होंगे सुरक्षित होंगे जहां भी होंगे दोस्तों आपको पता ही चल गया होगा कि भारत में क्या चल रहा है एक बहुत बड़ी खुश खबरी है उन लोगों के लिए जो लोग टीका के खिलाफ हैं जो लोग नह हो रहा है कि जबरदस्ती हो रही है कुछ ऐसी सिच्वेशन क्रियेट की जा रही है कि आप नौकरी नहीं कर सकते आपको एकदम ही बाइकोट कर दिया जा रहा है बहुत आपको मतलब ऐसे ऐसी मजबूरियां आपके सामने रख दी जा रही है कि आपको वो टीका लेना उस पर जबरदस्ती हुई थी डॉक्टरों और पुलिस ने काफी जबरदस्ती की उसके उपर बिना उसको बताये कि उस टीके के क्या-क्या नुकसान हो सकते हैं उसे उस पर जबरदस्ती की गई और उसने जो है जज्मेंट की गुहार की लेश ओजा जी ने पेटिशन लगाया जाएगा अगर जबरदस्ती लगाया गया तो वो एक क्राइम माना जाएगा आप उसके खिलाफ एक्शन ले सकते हैं जैसे कि उस कैदी ने लिया और अगर आपको टीका लगाया जा रहा है बिना उसका साइड इफेक्ट बताए तो भी यह एक बहुत बड़ा क्रा हाते हैं लगवाना उनके लिए आप लोगों के लिए बहुत अच्छी खुशखबरी है ये कि अगर कोई भी आपसे जबरदस्ती करता है कि भाई नहीं आपको लगाना पड़ेगा जबरदस्ती अगर आपका हाथ भी पकड़ता है तो भी उसके उपर आप तगड़ा करेंगे आप को सेलरी नहीं मिलेगी आप उनको ये जज्जमेंट दिखाईए और बोलिए कि आप बहुत बड़ी मुसीबत में फास सकते हैं ठीक है और उसके खिलाफ ये एक्शन लिया गया और सुप्रीम कोट ने ये भी बोला है कि ये टीका जो लगाया जा रहा है इसका कोई प्रमाण नहीं है कि ये पूरी तरह से कारगर है इसलिए अगर इसका दूसरा डोज कोई ना लेना चाहे तो उसको जबरदस्ती नहीं की जा सकती है मतलब अगर आपने पहला डोज ले लिया है और दूसरा डोज आप नहीं लेना चाहते हैं तो ये आपकी इच्छा प अगर टीका लगाने के बाद किसी की मृति हो जाती है तो सेक्शन 302 लगा करके जिसने वो टीका लगाया है उस व्यक्ति को उन पर मर्डर का चार्ज लगेगा. अब जो है ये बिना मर्जी के नहीं लगवा सकते कोई आप जबरदस्ती नहीं कर सकता चाहे वो डॉक्टर हो चाहे वो पुलिस हो चाहे कोई भी हो अब आपकी पूरी पूरी इच्छा है आप अपने इच्छा के मालिक खुद हैं. सो अब कोई डरने के ज़रुवत नहीं है कहानी यहां पर आके बिल्कुल शांत हो जाती है. सो अब आप लोग निडर हो करके रहिए, निश्चिंत हो करके रहिए, खुश रहिए, सेफ रहिए, सुरक्षित रहिए. मिलती हूँ नेक्स वीडियो में, टेक केर, लव यू आल, गुडबाई.